तो चलिए yehrishtakyakehlatahai की कहानी में आपको बता दें कि रूही और अभिरा की बहस होने वाली है। जी हाँ, हाल ही में फिर से अभिरा और रूही की बहस हुई थी और एक बार फिर होगी। दरअसल अभिरा अपने विचार को खुले रखना चाहती है, अपने सपने को पूरा करना चाहती है, अपनी मामा के सपने को पूरा करना चाहती है। लेकिन दूसरी ओर रूही का ये मानना है कि परिवार के खिलाफ जाकर करने से अच्छा उस काम को ना ही करो। और अरमान और अभिरा दोनों में बहस हो जाएगी और रूही इस बीच में आ जाएगी, जहां अभिरा रूही से कहेगी कि अरमान मेरा पति है, अगर वो परेशान होता भी है या कुछ होता भी है तो उसमें तुम्हें क्या। जिस बात को सुनकर रूही थम सी जाएगी। कल आपको आगे की कहानी में ये भी देखने को मिलने वाला है कि एक बार फिर से रूही अरमान पर अपना हक जताती हुई नजर आने वाली है। वो अरमान के करीब आने की कोशिश करेगी क्योंकि इन दिनों रूही को अरमान के लिए फीलिंग्स आने लगी है और यही फीलिंग्स उसकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा तूफान लाएगी, क्योंकि वो अब अरमान के करीब आना चाहेगी, जिसमें वो अभीरा को बार-बार नजरअंदाज करते हुए नजर आने वाली है। वेल, आपको ये भी बता दें कि आगे की कहानी में होने वाला है कुछ यूं कि अरमान अभीरा दोनों में लड़ाई हो जाएगी और वजह रूही बनेगी और अभीरा अरमान के साथ सोने से इनकार कर देगी और कमरे से बाहर जाने की बात करेगी। लेकिन अभीरा को गोद में उठाकर अरमान कमरे में ले आएगा और कहेगा कि चुपचाप यहीं रहो, मुझे घर में कोई नौटंकी या फिर से कोई बवाल नहीं चाहिए। कल आगे की अपडेट जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल।